हेलो, आओ शुरू करें Linear Algebra का ये twenty third lecture. It includes linear dependence sixth lecture. पिछले वीडियो में हमने सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस का डिटर्मिनेंट अप्रोच आपको समझाया था नॉन होमोजेनस सिस्टम के लिए और होमोजेनस सिस्टम के लिए। तो नॉन होमोजेनस सिस्टम और होमोजेनस सिस्टम तो आप जानते ही हो। अब हम उसी का आपको बताने जा रहे हैं मैट्रिक्स अप्रोच। तो मैट्रिक्स अप्रोच जब हम बताएंगे ना तो उसमें एक चीज़ आएगी रैंक ऑफ ए मैट्रिक्स। तो सबसे पहले आपको हम रैंक ही समझा दे रहे हैं। रैंक ऑफ ए मैट्रिक्स, पहले डेफिनेशन देखिए। If at least one minor, if at least one minor is non-zero, if at least one minor of rth order is non-zero and all the minors of higher order, of higher orders are zero, then the rank will be, then the rank of the matrix will be small r. इसमें कुछ बातें हम इसे मौखिक समझाते रहे, बाकी मैट्रिक्स में तो सब आप पढ़ोगे ही। यदि सेकंड ऑर्डर तक के ऊपर से शुरू होते कम करते करते सेकंड ऑर्डर तक के माइनर सारे जीरो हो गए तो रैंक वन मान लिया जाता है। दूसरी चीज, नल मैट्रिक्स का रैंक जीरो माना जाता है, हालांकि इस तथ्य की जरूरत हमें नहीं पड़ेगी। तो ये तो रैंक हो गया। रैंक पर एक एग्जाम्पल आपको हम बता, बताना चाहेंगे। Example A equal to one two three minus one, two three four five और फिर वन टू थ्री वन ऐसे कुछ ले लिया। तो ये थ्री क्रॉस फोर की मैट्रिक्स है। जब हम माइनर बनाना शुरू करेंगे, माइनर माने डिटर्मिनेंट, तो थर्ड ऑर्डर का ही डिटर्मिनेंट सबसे बड़ा बनेगा, तो वो माइनर कहलाता है। उसको बनाइए। थर्ड ऑर्डर के कितने माइनर्स बनेंगे, एक या एक से ज़्यादा? एक से ज़्यादा ना, क्योंकि रोज तो तीन ही है, कॉलम हमारे पास चार है, तो कॉलम चॉइस है ना, एक बार इसको छोड़ेंगे, एक बार इसको, एक बार इसको, एक बार इसको। तो हम यहाँ लिखेंगे लैंग्वेज में बहुवचन, plural, minors of third order R. कुल कितने बनेंगे? चार। तो हम इस कॉलम को छोड़ के पहला लिख रहे हैं, one two one two three two three four three, और इसको कैलकुलेट कर रहे हैं, equals to one into one plus two into minus two और plus three into one equals to one plus three four, four minus four zero. अब हम तीसरा कॉलम छोड़ के लिखेंगे one two one two three two और तीसरे को छोड़ के लिखेंगे तो माइनस वन फाइव वन। इसको कैलकुलेट करिए, equals to one into minus seven plus two into, यहाँ पे हम प्लस लिखते हैं, अंदर गुणा उल्टा कर देते हैं, थ्री और minus one into one equals to two three जा six, six minus one seven, six minus one five, five minus seven minus two, यानी कि जीरो नहीं आया। तो कुल चार माइनर थ्री क्रॉस थ्री के बनते हैं, चारों निकाल लिया हमने मान लीजिए, और फिर हमने देखा कि एक माइनर नॉन जीरो है तो तुरंत हम कह देंगे कि रैंक कितना हो गया, थ्री। डेफिनेशन याद करें, रैंक आर तब होगा जब at least one minor of rth order is non zero and all the minors of higher order are zero. तो इस केस में थर्ड ऑर्डर से ज़्यादा ऑर्डर के माइनर बनेंगे ही नहीं, अगर बनेंगे तो जीरो, जब बनेंगे नहीं तो झगड़ा थोड़ी करना है। तो हमको चार माइनर कैलकुलेट करने थे, लेकिन हम दूसरे पे ही काम ठप करके ई टी सी लिखना चाह रहे हैं, क्योंकि हमें तो सिर्फ एक माइनर ही नॉन जीरो खोजना था, हमने खोज लिया। Therefore rank of A is equal to कितना रैंक हुआ, थ्री। थर्ड ऑर्डर का कम से कम एक माइनर नॉन जीरो है। एक एग्जाम्पल हम आपको और बताना चाहेंगे, एक एग्जाम्पल और बताना चाहेंगे। A equal to one two three four five six seven eight nine, ये थ्री क्रॉस थ्री का है। सबसे बड़ा माइनर कितने ऑर्डर का निकलेगा, थ्री क्रॉस थ्री का। एक निकलेगा कि एक से ज़्यादा, एक निकलेगा। तो यहाँ पे लिखिए minor, minor of third order is, वो कौन होगा, यही डिटर्मिनेंट के रूप में, यही डिटर्मिनेंट, इसी का डिटर्मिनेंट वन टू थ्री, इसको बोलते हैं determinant value of this matrix. Four five six seven eight nine, इसकी वैल्यू कैलकुलेट करिए, जीरो आएगा। फिर हम क्या करेंगे, अब फिर जैसे थर्ड ऑर्डर का माइनर था ना, तो एक कम करिए, सेकंड ऑर्डर का माइनर, तो माइनर अब एक से ज़्यादा बनेगा, तो माइनर्स लिखिए, minors of second order, minors of second order are अब देखो थर्ड ऑर्डर से हमको बनाना है, सेकंड ऑर्डर के माइनर में हमको दो रोज और दो कॉलम्स लेने हैं। तो हम इस रो को पहले छोड़ दें, फिर इस कॉलम को छोड़ें, फिर इस कॉलम को छोड़ें, फिर इस कॉलम को छोड़ें, तीन बनेगा। फिर इस रो को छोड़ के तीन बनाएंगे, फिर इस रो को छोड़ के तीन बनाएंगे, कुल नाइन माइनर्स बनेंगे। वो सारे के सारे नाइन माइनर्स कैलकुलेट करिए। तो चलिए थर्ड रो को छोड़ा, थर्ड कॉलम को छोड़ा, तो एक माइनर बन गया वन टू फोर फाइव, जो कि नॉन जीरो है। बकिया आठ माइनर्स हम कैलकुलेट नहीं करेंगे, अब हम लिख देंगे ई टी सी, क्योंकि मान लीजिए हमने नौ के नौ निकाल लिया तो हमें देखना क्या है, कम से कम एक अगर नॉन जीरो मिल गया तुरंत हम लिख देंगे रैंक टू, तो कम से कम एक जैसे ही मिला प्रोसेस बंद कर देना चाहिए। तो therefore rank of A equal to two because at least one minor of second order is non zero and the minor of third order is zero. ठीक भाई, एक एग्जाम्पल हम और बताना चाहेंगे आपको। हाँ, इसको देखते समय पता नहीं आप रैंक जानते हैं नहीं जानते हैं, इसलिए मैं मुकम्मल ट्रेनिंग दे दे रहा हूँ। एक एग्जाम्पल और, A equal to one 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 two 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 three three three, ये भी थ्री क्रॉस थ्री का है, तो थर्ड ऑर्डर का एक माइनर बनेगा। सबसे बड़ा माइनर हम पहले शुरुआत करते हैं कितने ऑर्डर का बन सकता है, फिर एक ऑर्डर कम करके बनाते हैं और सारे माइनर्स, फिर एक ऑर्डर कम करके सारे माइनर्स बनाते हैं, ऐसे बनाते चलते हैं तब तक जब तक कि हमको नॉन जीरो माइनर ना मिल जाए। तो minor of third order is यही determinant one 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 two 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 three three three, और इसकी वैल्यू कितनी आएगी जीरो, ठीक है ना। फिर minors of second order, minors of second order are, कुल नाइन माइनर्स बनाइए। पहले आप इस रो को छोड़ के बनाइए, इसे छोड़िए, फिर इसे छोड़िए, फिर इसे छोड़िए, तो क्या बनेगा one two one two equal to zero. फिर वही तीन बार one two one two equal to zero ना, फिर इसको छोड़ेंगे तो वही चीज़ फिर आएगा one two one two equals to zero. अब इसे छोड़ के बनाएंगे सेकंड को, फिर वही तीन बनेंगे, वन थ्री करके बनेगा one three one three equal to zero, one three one three equals to zero, one three one three equals to zero. अब इसे छोड़ के बनाएंगे तो टू थ्री के कॉम्बिनेशन में तीन बनेंगे, two three two three equals to zero, two three two three equals to zero, two three two three equals to zero. यानी सेकंड ऑर्डर तक के सारे माइनर्स जीरो हो गए, इसलिए रैंक कितना माना जाएगा फर्स्ट, क्योंकि फर्स्ट ऑर्डर का डिटर्मिनेंट नहीं होता, डिटर्मिनेंट सबसे छोटा टू क्रॉस टू का होता है। तो therefore rank of A is equal to one because all the minors of all the minors up to second order are zero.
तो हमने रैंक बता दिया। इसके बाद अब आप देखिए नॉन होमोजेनियस सिस्टम जहाँ पे आता है उसका सोल्यूशन कैसे निकालते हैं। Non homogeneous system, matrix approach, A X equal to B, ऐसा ये मैट्रिक्स फॉर्म है इसका, नॉन होमोजेनियस सिस्टम का ये मैट्रिक्स फॉर्म है। दिस सिस्टम इज कंसिस्टेंट, पहले भी आपको हम बता चुके हैं कि नॉन होमोजेनियस सिस्टम या तो कंसिस्टेंट होगा या तो नहीं होगा। This system is consistent if rank of augmented matrix A B is equal to rank of coefficient matrix A. पहली बात। दूसरी बात, कंसिस्टेंट होने पर सॉल्यूशंस के प्रकार क्या होंगे। Let n be the number of unknown variables, number of unknown variables and R be the, and R is equal to rank of augmented matrix AB equals to rank of coefficient matrix A. Then symbolic language में लिख रहा हूं, नंबर एक, R equal to N indicates unique solution, unique solution. Number two, R less than N, infinite number of solutions, infinite number of solutions in which n minus r solutions will be independent. यही थियरी है, इस पर बेस्ड आइए एक न्यूमेरिकल जल्दी से देख लें। Example, is the vector Two minus five three belonging to V three are a linear combination of the vectors, a linear combination of the vectors 1 minus 3 2, 2 minus 4 minus 1 and 1 minus 5 7 of V3R. Note of interrogation. पूछा जा रहा है क्या ये वेक्टर इन तीनों का लीनियर कॉम्बिनेशन है, लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में लिखा जा सकता है, तो हम लिख दे रहे हैं, फिर उस सिस्टम की कंसिस्टेंट कंसिस्टेंसी चेक कर लेंगे। तो ये हो गया two minus five three is equal to A into A लिख दो नहीं एक्स लिख दो, एक्स इंटू ये पहला vector one minus three two plus Y into two minus four minus one plus Z into one minus five seven. तो देखो ये सब आप जानते हैं, आपको सब समझा चुके हैं। एक्स का मल्टीप्लिकेशन करो, इसमें वाई का, इसमें जेड का, फिर तीनों को जोड़ो, फिर इसके इक्वेट, इसको बराबर करो, तो जाएगा x plus two y plus z equal to two minus three x minus four y minus five z equal to minus five. तो ये सारे माइनस हम हटा दें। अगर आप इस क्वेश्चन को पहचान रहे हो एग्जाम्पल को, ये हम डिटर्मिनेंट अप्रोच में बताए थे आपको, अब इसी को मैट्रिक्स अप्रोच से भी बता दे रहे हैं। फिर तीसरा तीसरा लीजिए भाई, two x minus y plus seven z equal to three. इसमें number of equations, number of unknown variables बराबर है। इसमें डिटर्मिनेंट अप्रोच भी हम लगा सकते हैं, इसको हम मैट्रिक्स अप्रोच से आपको बता रहे हैं। तो ये हो गया सिस्टम नंबर वन। इसमें नंबर ऑफ अननोन वेरिएबल्स कितने हैं, तीन, एन इक्वल टू थ्री। अब हम रैंक की बात करने जा रहे हैं। अब देखिए रैंक कैसे निकालेंगे। इसका मैट्रिक्स फॉर्म होगा that is A x equal to B, where A is equal to coefficient matrix one two one three four five two minus one seven, and X is column matrix of unknown variables x y z, and B equal to ये जो राइट हैंड साइड में कॉन्स्टेंट्स हैं टू फाइव थ्री ऐसा। Now augmented matrix A B लिखेंगे। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है, पहले तो ए लिखिए इसमें one two one three four five टू माइनस वन सेवन, और ऐसे पार्टीशनिंग की लाइन खींचिए और टू फाइव थ्री लिखिए। इसी को बोलते हैं ऑगमेंटेड मैट्रिक्स, संवर्धित आव्यूह, बढ़ा हुआ आव्यूह, ये आव्यूह को बढ़ा दिए ना। फिर देखो बच्चों क्या करते हैं Linear Algebra में, इसकी रैंक निकालने के लिए जब तुम रैंक चैप्टर मैट्रिसेस में पढ़ोगे तो कई तरीके हैं, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ एक तरीका एडॉप्ट करेंगे। हम रो एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन लगा करके इसको ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में कन्वर्ट करेंगे। एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन आप जानते हैं, डिटर्मिनेंट अप्रोच में भी हम लगा रहे थे। तीन प्रकार के रो एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशंस होते हैं, तीन प्रकार के एलिमेंट्री कॉलम ट्रांसफॉर्मेशंस होते हैं। जैसे कि रो ट्रांसफॉर्मेशन में ऐसे R I is interchanged by R J, R I is replaced by R I into non zero number, मान लो के से मल्टीप्लाई कर दिया, और एक है R I is replaced by R I plus K R J. ये तीन एलिमेंट्री ट्रांस, ये ट्रांसफॉर्मेशंस नहीं है, ये एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशंस है। ऐसे ही जहाँ जहाँ कैपिटल आर है वहाँ कैपिटल सी कर दो तो तीन प्रकार के कॉलम एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएंगे, एलिमेंट्री कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन। ध्यान रहे, जैसे कि मैं लिख रहा हूँ R I is replaced by K R I plus R J, ये एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है, ये ट्रांसफॉर्मेशन है, ट्रांसफॉर्म कर देगा, किसी का रूप बदल देगा, but it is not elementary transformation. तो पहले तो ये सावधानी रखिएगा, एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन को सही से पहचानिएगा। दूसरी चीज़, एक हम रिजल्ट यहीं डायरेक्ट बता दे रहे हैं क्योंकि हम आपको मैट्रिक्स और आपको रैंक हम नहीं पढ़ा रहे हैं डिटेल में। वो रिजल्ट ये बता रहे हैं कि किसी भी मैट्रिक्स पर एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन चाहे जितनी बार लगाइए उसकी रैंक नहीं बदलती है। तो गजब की प्रॉपर्टी होती है रैंक भी। किसी भी मैट्रिक्स पर एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशंस लगाने से उसकी रैंक नहीं बदलती है, नंबर एक। नंबर दो, किसी मैट्रिक्स में हम एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन लगा दें तो दूसरी मैट्रिक्स मिलेगी तो उसे क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंट मैट्रिक्स। तो जो पहले वाली है और जो बदल के आ गई, दोनों आपस में क्या कहलाएंगे, इक्विवेलेंट मैट्रिसेस। इक्विवेलेंट वर्ड इसीलिए बना होगा क्योंकि दोनों का रैंक बराबर होता है। अब इसका प्रोसेस क्या है? प्रोसेस ये है कि वन वन प्लेस पर वन बनाओ, तो यहाँ पहले से बना बनाया है, फिर इसकी मदद से इसके नीचे जीरो करो, फिर टू टू प्लेस पर वन बनाओ, उसकी मदद से इसको जीरो करो, फिर थ्री थ्री प्लेस पर वन बनाओ, उसकी मदद से नीचे जीरो करो, नीचे कुछ ही नहीं है। यानी जो प्रोसेस हम बता रहे हैं कहीं ना कहीं फाइनाइट नंबर ऑफ टाइम्स ये ब्रेक हो जाएगा, रुक जाएगा, और जब रुक जाएगा जो मिलेगा उसी को हम ट्रायंगुलर फॉर्म कहते हैं। तो चलिए शुरू करें। जो ट्रांसफॉर्मेशन इस पर लगाना है यहीं बगल में हम लिख दे रहे हैं, ये भी एक तरीका है, या तो लैंग्वेज में लिखे अप्लाइंग फला फला फला, लेकिन शॉर्टकट मार रहे हैं हम। R two is replaced by R two minus three R one, R three is replaced by R three minus two R one. इसी की मदद से इसको इसको जीरो करना है। तो अब चिन्ह ए लगाइएगा, अब ये सिंबल लगेगा इक्विवेलेंट का, इक्वल ना लिखिएगा, मैट्रिक्स दूसरी आ जाएगी, बराबर थोड़ी होगा। One two one two, three minus three zero, four minus six minus two ना, आ, तीन गुना घटाना है, ठीक है। फाइव माइनस थ्री टू और five minus six minus one, इसमें ट्वाइस सब्ट्रैक्ट करना है। Two minus two zero, minus one minus four minus five, seven minus two five, three minus four minus one. ठीक किया ना? ये पार्टीशनिंग वाली लाइन लगाते चलिए। अब अब यहाँ पर टू बनाना है, वन, लेकिन वन बनाने के चक्कर में यहाँ फ्रैक्शन भी हो जाएगा, इसका भी हमें ध्यान देना है। तो फिर क्या करें, फिर हम ये करें कि इसको और इसको पहले चेंज करें। R two is interchanged by R three, equivalent one two one two, zero minus five five minus one, zero minus two two minus one, ये रहा। अब हम इसका इसका कॉम्बिनेशन करेंगे ना, तो यहाँ पे वन या माइनस वन कुछ ना कुछ बन जाएगा। तो लगाइए R two is replaced by R two minus two R three. कौन बदलेगा? R two. Are to change होगा, कैसे चेंज होगा? R two minus two R three से। Augmented matrix A B is equivalent to one two one two, पहला रो एज इट इज, दूसरा देखो भाई जीरो, क्या करना है? This minus twice of this, तो minus five plus four minus one, और फाइव माइनस फोर वन, और माइनस वन प्लस टू वन, ये वाला as it is zero minus two two minus one. तो यहाँ पे वन तो नहीं बना लेकिन माइनस वन बन गया, ये भी चलेगा क्योंकि वन हम इसीलिए बनाते हैं ना कि वन का मल्टीपल करके किसी चीज़ को जीरो बनाना आसान है, और वैसे फिर फ्रैक्शन आ जाएगा, फ्रैक्शन को अवॉइड करना चाहिए क्योंकि उसमें फिर एरर की गुंजाइश बढ़ जाती है। तो इसकी मदद से इसको जीरो करना है, तो क्या करें हम, R three is replace replaced by R three minus two R two, इसमें से इसका ट्वाइस घटा देंगे तो जीरो हो जाएगा। Equivalent to one two one two, zero minus one one one, zero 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 और minus one minus two minus three. अब इसको वन बनाने की जरूरत ही नहीं क्योंकि काम ही नहीं है, तो यही जो है बन गया आपका triangular form. Therefore rank of A B equal to number of non zero rows, number of non zero rows. ये ध्यान रखिए, ट्रायंगुलर फॉर्म में जब मैट्रिक्स रिड्यूस हो जाती है तो रैंक क्या होता है, number of non zero rows, ठीक है ना, नॉन जीरो रोज की संख्या। और कितनी है, एक दो तीन, And rank of A बराबर कितना होगा? ए माने ये वाला हिस्सा, number of non zero rows A में number of non zero rows, A matrix reduce होके इतना हो गया ना, तो इसमें number of non zero rows कितना है? टू। तो चूंकि ये, ये बराबर नहीं है इसलिए कंसिस्टेंट नहीं होगा ना। Now rank of augmented matrix A B not equal to rank of A implies that the system, the system is inconsistent. Inconsistent माने जो पहला आप लिखे थे सिस्टम उसके पास सोल्यूशन नहीं है, एक्स वाई जेड की वैल्यूज नहीं निकलेगी, एक्स वाई जेड की वैल्यूज नहीं निकलेगी ताकि एक वेक्टर अन्य तीन के लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में लिखा जा सके। हेंस वो कौन सा वेक्टर था जिसको एलसी के रूप में लिखना था? Hence two minus five three can not be, can not be expressed as a linear combination of, अब बकिया तीन कौन कौन से थे भाई? One minus three two, two minus four minus one and one minus five seven. तो मैं समझता हूँ ये आपके समझ में आ गया होगा। और अगर ये कंसिस्टेंट होता तो हम उसको सॉल्व करके एक्स वाई जेड की वैल्यूज निकाल देते हैं और लीनियर कॉम्बिनेशन को हम कंप्लीटली लिख देते हैं। इस वीडियो को यहीं रोकते हैं, बाकी आप बातचीत अगले वीडियो में। Thank you very much.